नमस्कार दोस्टों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्टों एक देवी महिला आपको राजा बनाने वाली है शमेरेती आप जान लो कि यह देवी महिला आखिर कौन है जे दोस्टों आपको बिताते हैं कि उसका चरण ही कुछ इतना खाश है कि आपके घर में जाएगा जै दोस्टों आज कई है व्याप शमी के लिए बहुत ही ज्यादा महर्पूल और बहुत ही ज्यादा खास रहने वाली है तो दोस्टों हम आप शुविछ चे आगरा करें कि कि आज की वीडियो को आप बिल्कुल ही न करें और दोस्टों सुरूश रहेकर अंद त इस तरह है कौन से महिला है जो कि आपको राजा बना शक्ति है तो दोस्तों हम आप लोगों से शर्व पर्थम विनिती करेंगे कि जो भी मातारानी के शच्चे भकते हैं वीडियो को एक लाइक अभी कर दें और कमेंड बॉक्स में शच्चे मन से जै माता दिलिग दें मातारा लाने की किरपा आपकी युनकाल में शधेव रहेएं तोस्तों आपको बताते ही हर एक शबल इंसान की पीछी उनकी काम्याबी के पीछी एक ना एक आएक औरत का हा तवशा होता है यह बात तो आप मद जानते हैं लेकिन दूस्तों कि आप यहाबात जानते हैं आपके दोसों आपको बता दें कि आने वाले कुछी श्रमे में अगले 24 गंटों में अगले 36 गंटों में आप शिवी की जुनकाल में घटनाएं गटित होने वाली है आप तो यह बात जानते हैं कि शुर हमारी कर्मों को देकर हमें फल देते हैं बहले ही वो शाक्षात ना है लेकिन दोसों किसी ना किसी रूप में हमें अपना परिणाम और शिप्राप्त होता है जो कि आपके जीवन को पिल्कुल ही पूरी तरह बदल देगी और आपको हर परकार की शमर्शाओं से भी चुटकर देराने वाले शावित होंगे विकट परिस्तितियों में आपका साथ देने वाले शावित होने वाले हैं जो कि यह इसीव से प्हें बात करते हैं आप उनकी बातों में कभी ध्यान ले देते हैं लेगे दोस्सुआ अगले 24 20 गंटों में या फिर अगले 36 गंटों तो आप इस बात पर गौर कीजिएगा कि कौन सी देवी इस्त्री है कौन सी अच्छी इस्त्री है जो कि आपके मन में आपकी विचार में हमेशा पौश्ट भी बातें शेयर करता है कभी भी पूरी भावनों श्याप को कोई कार नहीं कह दोसों कारवार में भी कोई आपका एसिस्टेंड हो सकता है या फिर योग हैं आपके ग्रहा को शकते हैं इस प्रकार के जो भी इस्त्री आपके शमी पा रहे हैं आपसे अच्छी बाते कर रहे हैं बुरे भावनों श्यापको देख नहीं रहे हैं तो दोसों आपको यहां पात समझ लेनी चाहिए कि वहीं इस तरी है जो कि आपको राजा बना शक्ति है जे दोसों और आने वाले 36 गंटों में आपको यहां इस तरी मिलने वाली है जे दोसों तो दोसों अगले 36 गंटों के अंतर आपको क्या-क्या शावधनी रंगी चाहिए कौन-कौर्शे बातो काम्यावी दिलानेवाद शाबित होंगे इस तरी को पहचानने में काफी ज़्यादा मदद करेंगे जैदोसों दोसों एक उत्तम और परिपुन श्रमन कोई नहीं होता उनके लिए मांत्र एक दुसरे को उनकी शबी विचित्रतावों और आधितों के शाथ अपनाया जाए प्रेम किया जाए उनके शाथ समी बिताने की कोशिस की जाए और एक दुसरे की एहमियत और शमान किया जाए तो एक शम्मन श्वेंगी परिपूर्ण और प्रेम शे भर जाता है शम्मन को प्रगाड और उत्तम बनाने के लिए कोशिस दोनों और शे की जाने चाहिए जया दोसों तो आपको यह पाते हैं अच्छे लेगी हो यह बातों का शुर्ण पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू कर दें और इनके लिए कमेंट बोक्स में जय श्रीकिष्णा राध हिरादे वाए दोस्तों के शाथ बात करते हैं कि आने वाले 36 घंटों में यह ग्रेव मेलाव शिवी की जुनकाल में क्या-क्या पदलाव करेंगे दोस्तों यह जो समय होंगे आपके लिए सोच विजार और आत्मनेक्चन करने का समय होगा आपको द्वारा भी कोई महत्पुन जानकारिश में आपको प्राप्त हो सकती है इसके साथ ही दोस्तों यह अगर आपके शावधने को लेकर बात करें तो दोस्तों ध्यान रखें कि अहम और अत्यात में श्वास आप पर हावी ना रहे घर में भी भायों के साथ किसी परकार का बा के बारे में पर्गति वाली खबर मिलेगी जिसकी वजशे आप पर बना तनाव भीश में कम रहेगा लेकिन दोस्तों खुद को तनाव मुक्त रखने के लिए विचारों में बदलाव लाने की अतिया वश्रकता होंगी खुद पर विश्वास रखें बातें अभी आपके प कोई योजना कारी रूप में परिणित हो शकती है दोस्तों आएके नए श्रोत यसमें बनने वाले हैं तथा आर्थिक इस्तिती भी यसमें आपकी बहतर होंगी आपको बता दें किसी नईतिकी मित्र की शलाह आपको कई परिशानियों से रहत दिलवाने वाली है दोस्तों इसमें मित्रों की आप शलाह पर विश्वास कर सकते हैं इसको प्राहंत किसी महत्पुन कारी में पारिवरिक वरिशात से की श्रहमेति अवश्यले ध्यान रखिए कि कोई भी अनुचित कार्य आपके लिए प्रिशानिका कारण बढ़ शकता है शाथी अपमान जनक इस्तित युद्पन हो शकती है और इसके साथ उसमें आपके लिए दोस्तों आपको बता दें कि आपका मर्मोजी सभाव दुसरों के लिए तकलित दायक हो शकता है नई मित्रों के साथ परिचे बढ़ाने की आवश्यले जिसके दोरा आपका नीजी भुष में फायदा भी हो शकता है वाइपार में शमदित बातों को रिक्ष लेने से पहले अपने शमता को प्रक्ष्ण आपके लिए आउश्यले होगा और इसके उप्राहं दोस्तों परिस्तिया अनुकूल है शमे की कीमत और महतु का जिसमें आपको सम्मान करना चाहिए आपको बता दें कि यह में आपक इसके साथ दस्ते यह जो समय होंगे आपके लिए किसी परकार की यात्रा करने से बचें क्योंकि दोस्तों इनसे कोई भी लाफ होने की शंभान उतना नहीं है जिद्धन आपपस सोच रहें किसी भी क्यारे में करने से पहले उन पर सोच बजाए कर लें वक्तिकत लाइप मे के पूरे होने के कारण थोड़ी राहत भी आपको मैसुल होंगी आगे कवजनायें बनाते शमय आपको मन को शांत रखने की आवश्रकता होंगी आपको बता दें कि भविश्काल से जुड़ी बातों की अधिक करने से वर्तमान में हो रही शकार्तमक बातों की तरफ से आप अपनी ध्यान को नहीं दे पाएंगे आपको बता दें कि मिल रही प्रस्तिती का पूरा आनद लेने की यश्में आप कोसिज करें क्यों यह प्रस्तिती आपके भुष के लिए बहुत बड़ा उप्लब्दी कोई कारी भी यह में किसी की मज़्दात से हलोष रखता है संतान की केरियर और सिर्फा समधान आपको रहत देगा और इसको प्रस्तित में आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि भाउकता और उदर्ता में लिए गए निरले नुक्सान दे रहेंगे इसलिए अपनी इस पर आपको फसाने का दर भी सता सकता है पेसे से जुड़े डर को अधिक मुहत्रों देते हुए ठीक से विवार करने पर अधिक ध्यान देने की यह में आपको आउशकता होंगी आपकी नरब शौभाव का कोई गरत फायदा भी यह मूठा सकता है इसलिए दोसमें यह समय हो उएवार करते शमे समय शावधानी बढ़ते क्योंको दोसमें यह समय होंगे आपको दोखा तडड़ी होने की अशंका लग रही है इसलिए यह समय आपको शावधान रहने की आवशकता होंगी किजी को भी पेशा उधार ना दे और नही कहीं पर शर्मी निवेस कर रहें क् इन सब चीज़ों से इसमें आपको बचना होगा। यह आपके वहई-पार के लिए इसमें बहतर होगे। कि सरकारी संज़ोंत वेक्ति यह संप। पर्मोशन के योग बन रहे हैं। और इश्कुप्रांद दोस्ते ये श्म में आपके लव लाइफ के लिए आपके पारेवरिक जीवन के लिए जी समय होगे, आपको बता दें कि वो इश्याई के परिशानियों को अपने पारेवरिक जीवन पर हावी नौ होने दें, यवाओं की दोस्ती प्रेम शमंदों में ये श्म में तबदील हो शकती है, जो कि आपके लव लाइफ के लिए काफी बहतर होंगे, और इश्कुप्रांद दोस्तों पती पतनी एक दूस्ते की भावनों का शमान करें, इससे आपसे समन्द और दिख बहतर और मजबुद होंगे, और इश्कुप्रांद आपके स्वास्त ठीक होगा, महिलाओं अपने स्वास्त के प्रती ज्यादा जाकरू रहें, यह आपके स्वास्त लिएस में बहतर होंगे,